हमारे साथ है हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष मांझी जी। मांझी जी, एक तरफ डिप्टी सीएम का ऑफर है लालू जी की तरफ से, दूसरी तरफ आप लोकसभा चुनाव, पिताजी राज्यसभा, क्या चुनेंगे इनमें से?
देखिए, वो ऑफ़र तो है नहीं और आप लोग ऑफ़र ऑफ़र कर रहे हैं, पता नहीं क्या है और क्या चीज़ है वो, इसकी जानकारी मुझे नहीं है। हम एक बात जानते हैं और स्पष्टता से आपको बोलते हैं कि हम NDA के साथ हैं और NDA के साथ हैं तो NDA में रहेंगे और जो भी नया घटनाक्रम हुआ उसका स्वागत भी करेंगे। वो राजहित में अगर अच्छी बात है तो कोई भी है, माननीय अगर नीतीश कुमार जी भी यहाँ आते हैं और हम लोग के साथ हो जाते हैं तो हम सबसे पहले स्वागत करेंगे, क्योंकि हम दिल से चाहते थे कि वो गलत जगह पर हैं। हमारे संरक्षक आदरणीय Jitan ram manjhi जी भी बहुत बार बोल चुके हैं कि वो गलत जगह पर थे, क्योंकि नीतीश कुमार जी के प्रति हम लोग कभी कोई ऐसा नहीं रहा। व्यक्तिगत तौर पर कभी ऐसी बातें हुई हैं वहाँ पर हम लोग का विरोध हुआ है, लेकिन उनकी कार्यशैली हम जानते हैं, लेकिन वो दबी हुई थी महागठबंधन में। जो उनका कार्यशैली था, जो उनका स्टेमिना था, जो काम करने का उनका जुनून था, वो कहीं दबा हुआ था। हम लोग को भी घुटन महसूस होती थी वहाँ पर। तो हम लोग इस पक्ष के रहने वाले हैं, इसलिए कोई बात अगर आ रही है मार्केट में कि कोई कोई पद दे देगा तो हम उधर चले जाएंगे, एक कतई स्वीकार नहीं है और हम लोग विचलित होने वालों में से नहीं है। हम लोग नीतीश कुमार जी की अगुवाई में भी उनके साथ काम करने के लिए तैयार हैं। हम NDA के साथ हैं, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के साथ हैं और वहाँ से कहीं इधर उधर जाने के बाद।
अभी तो 2024 लोकसभा सीट है, आपके पिताजी ने कहा कि नरेंद्र मोदी हैं और नीतीश कुमार होंगे तो 40 में से 40 जीतेंगे, तो क्या आप गया से प्रत्याशी होंगे?
अब देखिए, अगर पार्टी तय करेगी, पार्टी हम राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन फिर भी हम ये नहीं कह सकते हैं। हमारे संरक्षक हैं आदरणीय Jitan ram manjhi जी, हमारे लोग हैं, कार्यकर्ता हैं। अगर आदेश होगा और NDA में हम लोग हैं, अभी NDA का सीट बंटवारा नहीं हुआ है और जब तक वो बातें नहीं होती है तो इस पर हम लोग ऑफिशियली कुछ नहीं कहेंगे। बाकी हर व्यक्ति को इच्छा रहता है कि चुनाव लड़े, चुनाव में जीत के जाए, और क्योंकि जिस हम लोग जिस विधा में हैं उसमें चाहते हैं। आज हम इतना ही कहेंगे कि जो भी बातें हो रही है, अगर वो बात सच होती है तो बिहार के विकास के लिए है, क्योंकि नीतीश कुमार जी की जोड़ी और नरेंद्र नरेंद्र मोदी जी की जोड़ी, ये दोनों बहुत अच्छी जोड़ी है, बिहार के विकास का पर्याय है। और पहले भी आप देखेंगे कि रिजल्ट जो आप चालीस सीट का कह रहे हैं, कोई अतिशयोक्ति इस तरह की बात नहीं है कि उनचालीस सीट तो हम जीत चुके हैं। तो निश्चित तौर पर आ जाने से मजबूती तो मिलेगी और हम चालीस सीट जीत सकते हैं, इसमें कोई आश्चर्य नहीं है।
लेकिन आप पिछले सरकार में, पिछले मंत्रिमंडल में आप मिनिस्टर थे, तो क्या आप चाहेंगे कि क्योंकि आपके चार विधायक हैं तो उनमें से कोई मिनिस्टर बन जाए या आप बन जाएं, क्या है?
देखिए, निश्चित तौर पर प्रतिनिधित्व तो मिलना चाहिए। अगर ऐसी बात होती है, NDA में हम आते हैं तो प्रतिनिधित्व मिलेगा और कोई ना कोई विधायक हमारे बनेंगे मंत्री।
एक आखिरी सवाल, ये जो जिस तरह से नीतीश कुमार आ रहे हैं तो उसका उनका किस तरह से आप स्वागत करेंगे? आपको क्या लगता है कि ये बातें अब 2025 के विधानसभा चुनाव तक जाएगी या फिर साथ छोड़ देंगे?
नहीं, जानी चाहिए।
हम फिर कहेंगे कि बिहार के विकास के लिए माननीय नीतीश कुमार जी अगर आ रहे हैं, स्वागत है, और उनको 25 तक रहना चाहिए, आगे भी रहना चाहिए, क्योंकि बिहार के भलाई के लिए ही है। वो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारा रोल क्या होगा, हो सकता है रोल चेंज हो सकता है, लेकिन साथ रहने से बिहार का विकास हो। हर व्यक्ति इसी विकास के लिए और इसी इसी के लिए शपथ भी लेते हैं कि हम बिहार का विकास करेंगे, बिहार के लिए काम करेंगे। तो अगर मनसा साफ हो, अगर दिल में इच्छा हो, तो निश्चित तौर पर ये चलेगा, लंबा चलेगा। हमको नहीं लगता है कोई गड़बड़ी होने वाली है।
आपने सुना संतोष मांझी जी को सीधा सटीक जवाब, क्या होगा आने वाले समय में, हर पर निगाह। हमारे साथ शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP न्यूज़, पटना।